आज हम लोग देखेंगे वनस्पति विज्ञान वनस्पति विज्ञान और उसकी शाखाएँ यानी बोटनी एंड इट्स ब्रांचेज। इसमें है क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन है। जो पहला क्वेश्चन है, जीव विज्ञान यानी BIOLOGY शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा लैमार्क तथा ट्रेबर्नियस ने। इसके बाद है दूसरा क्वेश्चन है, जीव विज्ञान के जनक यानी फादर ऑफ BIOLOGY के नाम से जाने जाते हैं, कौन जाने जाते हैं? तो अरस्तु जाने जाते हैं। इसके बाद है वनस्पति विज्ञान यानी बोटनी के जनक, फादर ऑफ बोटनी, वनस्पति विज्ञान के जनक यानी फादर ऑफ बोटनी के नाम से कौन जाने जाते हैं? थियो, तो थियोफ्रेस्टस, थियोफ्रेस्टस जाने जाते हैं। चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? चिकित्सा शास्त्र का जनक हिपोक्रेटस को कहा जाता है। इसके बाद है हिस्टोरिया प्लेटिनम, प्लेटिनम हिस्टोरी, हिस्टोरिया प्लेटिनम पुस्तक के लेखक कौन है? तो है थियोफ्रेस्टस है। इसके बाद है चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थियों को किसकी शपथ दिलाई जाती है? तो हिपोक्रेटस की शपथ दिलाई जाती है। इसके बाद है फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन किया जाता है, यानी एल्गी, शैवालों का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद है पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो हो जाएगा पारिस्थितिकी, पारिस्थितिकी। इसके बाद है फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं? तो उसे फ्लोरिकल्चर कहा जाता है। डेंड्रोलॉजी का संबंध किससे है? तो डेंड्रोलॉजी का संबंध झाड़ियों के अध्ययन से है, झाड़ियों के अध्ययन से है। इसके बाद है पुष्पों का अध्ययन कहलाता है, तो पुष्पों का अध्ययन कहलाता है एंथ्रोलॉजी, एंथ्रोलॉजी कहलाता है। इसके बाद है वनस्पति संवर्धन से संबंधित विज्ञान की शाखा को क्या क्या कहते हैं? तो उसे हॉर्टिकल्चर कहा जाता है, हॉर्टिकल्चर। सिल्वीकल्चर, सिल्वीकल्चर वनस्पति विज्ञान की वह शाखा है जिसमें वर्णन होता है, किस चीज़ का वर्णन होता है? तो वन के विकास का, वन के विकास का वर्णन होता है किसमें? सिल्वीकल्चर में। इसके बाद है स्पर्मोलॉजी, स्पर्मोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो स्पर्मोलॉजी में बीज का अध्ययन किया जाता है, बीज का अध्ययन किया जाता है। एग्रोएस्ट्रोलॉजी, एग्रोएस्ट्रोलॉजी में अध्ययन किया जाता है किसका? तो घासों का, घासों का अध्ययन किया जाता है किसमें? एग्रोएस्ट्रोलॉजी में।
आ, इसके बाद है पोडोलॉजी, यहाँ लिखा हुआ पीडो, लेकिन पोडोलॉजी होगा। पोडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो भूमि का अध्ययन किया जाता है, भूमि का अध्ययन। अनुवांशिकता एवं विभिन्नता के आधार के बारे में जानकारी देने वाली वनस्पति विज्ञान की शाखा को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो अनुवांशिकी यानी जेनेटिक्स कहते हैं। पौधों को नाम देने वाला विज्ञान कहलाता है, क्या कहलाता है? वर्गीकी कहलाता है। जिस विज्ञान में पौधों का नाम दिया जाता है उस विज्ञान को वर्गीकी कहा जाता है। फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो फलों का अध्ययन पोमोलॉजी कहलाता है। फलों का अध्ययन पोमोलॉजी कहलाता है। पराग कणों, पराग कणों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पैलिनोलॉजी कहा जाता है। पराग कणों का अध्ययन को हम पैलिनोलॉजी कहते हैं। साग सब्जी उत्पन्न करने वाले पौधों का अध्ययन कहलाता है अलेरिकल्चर। अलेरिकल्चर साग सब्जी उत्पन्न करने वाले पौधों का अध्ययन को कहा जाता है अलेरिकल्चर। इसके बाद है वार्षिक वलयों माने एनुअल रिंग्स, वार्षिक वलयों यानी एनुअल रिंग्स का अध्ययन क्या कहलाता है? तो डेंड्रोकोनेलोजी, डेंड्रोकोनेलोजी कहलाता है। किसमें क्या? वार्षिक वलयों का अध्ययन। इसके बाद है पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन कहलाता है, वो शारीरिकी कहलाता है। पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन कहलाता है शारीरिकी। इसके बाद माइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो माइकोलॉजी में कवक का अध्ययन किया जाता है। जिस तरह से इसे पहले देखे थे फाइकोलॉजी, फाइकोलॉजी में शैवाल का अध्ययन किया जाता है और माइकोलॉजी में कवक का अध्ययन किया जाता है। इक्जोबायोलॉजी, इक्सोबायोलॉजी, ये इक्सोबायोलॉजी हो गया। इक्सोबायोलॉजी में निम्नलिखित में से किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसमें बाह्य ग्रहों तथा अंतरिक्ष में जीवन की अध्ययन किया जाता है। जीव द्रव्य के पृथक्करण एवं संयोजन से संबंधित वनस्पति विज्ञान की शाखा कहलाती है, क्या कहलाती है? टिश्यू कल्चर कहलाती है। इसके बाद है पादप जगत का वर्गीकरण। पादप जगत का वर्गीकरण से संबंधित कुछ क्वेश्चन है। Classification of plant kingdom, classification of plant kingdom. इसमें है पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे वर्गीकी का पिता कहा जाता है? वर्गीकी का पिता कैसे कहा जाता है? तो लीनियस को कहा जाता है। द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक है, द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक कौन है? तो लीनियस है। पुष्पीय पादपों को रखा जाता है, पुष्पीय पादपों को रखा जाता है फेनरो, फेनरोगम्स, और जो पौधे पुष्प नहीं देते अपुष्पीय पादप को रखा जाता है क्रिप्टोगेम्स में, लेकिन यहाँ पुष्पीय पादप, पुष्पीय पादप को रखा जाता है फेनरोगेम्स में और अपुष्पीय पादपों को रखा जाता है क्रिप्टोगेम्स में।
वर्गीकी को की आधारीय इकाई है। वर्गीकरण के वर्गीकरण की आधारीय इकाई क्या है? तो स्पेसीज है, स्पेसीज है। इसके बाद है हाइड्रोफाइट्स होते हैं। हाइड्रोफाइट्स क्या होते हैं? तो हाइड्रोफाइट्स कहा जाता है जलीय पौधों को हाइड्रोफाइट्स कहा जाता है। इसके बाद है जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते हैं क्या कहलाते हैं? तो अनावृत बीजी कहलाते हैं, अनावृत बीजी कहलाते हैं। जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते हैं तो उसे अनावृत बीजी कहा जाता है। इसके बाद है जीवाणु की खोज सर्वप्रथम किसने की? तो जीवाणु की खोज सर्वप्रथम लीवेनहॉक ने किया था। इसके बाद है निम्न में से किसमें माइटोकॉन्ड्रिया माइटोकॉन्ड्रिया अनुपस्थित होता है? तो जीवाणु में माइटोकॉन्ड्रिया अनुपस्थित होता है। जीवाणु की साधारण आकृति कैसी होती है? तो साधारण आकृति छड़ रूप यानी बैसिली होती है। इसके बाद जो जीवाणु आकार में सबसे छोटे होते हैं क्या कहलाते हैं? तो उसे गोलाणु कहा जाता है, यानी कोकी कहा जाता है, कोकी। जो जीवाणु आकार में सबसे छोटा होता है उसे गोलाणु या कोकी कहा जाता है। निम्न में से सबसे छोटा जीव कौन है? तो सबसे छोटा जीव है माइकोप्लाज्मा है, माइकोप्लाज्मा सबसे छोटा जीव है। मानव के आंत में पाए जाने वाले जीवाणु कौन है? तो मानव के आंत में पाए जाने वाले जीवाणु है एसरिसिया कोलाई, एसरिसिया कोलाई होता है। इसके बाद अगला है तपेदिक यानी टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस उत्पन्न करने वाला जीवाणु कौन है? तो माइकोबैक्टीरियम है, माइकोबैक्टीरियम है। इसके बाद एंटीबायोटिक्स अधिकांशतः प्राप्त होते हैं। एंटीबायोटिक्स किससे प्राप्त होते हैं? तो जीवाणुओं से प्राप्त होते हैं। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? तो इसमें बैक्टीरिया से टीबी जो है बैक्टीरिया से होता है। बाकी जैसे पोलियो, पोलियो यहाँ पीलिया है जो वायरस से होता है, मम्प्स वायरस से होता है और चेचक वायरस से होता है। लेकिन टीबी जो है ट्यूबरक्लोसिस वो जीवाणु से यानी बैक्टीरिया से होता है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? तो जीवाणु के कारण हैजा, हैजा जीवाणु के कारण होता है। बाकी चेचक, इन्फ्लुएंजा और पेचिश ये जीवाणु से नहीं होता है। निम्नलिखित में से कौन सा बीमारी जीवाणु संक्रमण के कारण होती है? तो जीवाणु संक्रमण के कारण कुष्ठ जो होता है जीवाणु से होता है। बाकी चेचक जो होता है वायरस से होता है, मम्प्स और दम्मा जो होता है कवक से होता है। इसके बाद है निम्न निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? तो बैक्टीरिया के कारण दूध खट्टा हो जाता है।
दलहनी फसलों में कौन सा जीवाणु नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है, स्थिरीकरण करता है? तो वो होता है राइजोबियम। राइजोबियम जो है दलहनी पौधे के जड़ में पाया जाता है, जो जीवा, जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है। इसके बाद है सर्वप्रथम विषाणु यानी वायरस की खोज किसने की? तो सर्वप्रथम वायरस की खोज इवानोवस्की ने किया था, इवानोवस्की ने किया था। निम्नलिखित में से किसमें एंजाइम नहीं होते हैं? तो किसमें एंजाइम नहीं होते? तो वायरस में एंजाइम नहीं होता है, वायरस में कोई एंजाइम नहीं होता है। इसके बाद है हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है किसके कारण से? तो वायरस के विषाणु से होता है, यह विषाणु जनित होता है। हाइड्रोफोबिया होता है कुत्ते के काटने से, बंदर के काटने से, बिल्ली के काटने से, यानी जानवर को काटने से हाइड्रोफोबिया रोग हो जाता है, जो वायरस जनित होता है। कुत्ते के काटने से जिस विषाणु के द्वारा घातक रोग उत्पन्न होता है वह क्या कहलाता है? तो वही हाइड्रोफोबिया कहलाता है। हाइड्रोफोबिया कुत्ते के काटने से होता है। इसके बाद है चेचक के लिए टीके का विकास किया था तो एडवर्ड जेनर ने किया था। चेचक के टीके का विकास किसने किया? एडवर्ड जेनर ने किया था। विषाणु वृद्धि करता है, विषाणु कहाँ वृद्धि करता है? तो जीवित कोशिका में विषाणु वृद्धि करता है, मृत कोशिका में विषाणु वृद्धि नहीं करता है। एड्स किसके कारण से होता है? तो एड्स भी वायरस से होता है, वायरस के कारण ही होता है। एच I we संबंधित है, एच I we किससे संबंधित? तो एड्स से संबंधित है। एच I V AIDS से संबंधित है। इसके बाद है एड्स फैलता है, एड्स फैलता है किस चीज़ से? तो शारीरिक संपर्क से एड्स फैलता है। इसके बाद है सार्स जो है, सार्स क्या है? तो सार्स भी विषाणु जनित एक वायरस जनित रोग है। खसरा निम्नलिखित संक्रामक के कारण होता है, तो खसरा भी वायरस के कारण होता है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायरस के कारण होता है? वायरस के कारण कौन होता है? तो चेचक वायरस के कारण होता है। बाकी टीबी जो है जीवाणु से होता है, हैजा जीवाणु से होता है और मलेरिया भी प्रोटोजोआ से होता है। इसके बाद है जंतुओं में होने वाला फूट एवं माउथ, फूट एवं माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होता है? तो विषाणु के कारण होता है। जानवर में जो फूट एंड माउथ रोग होता है वो विषाणु के कारण होता है। आलू में मोजैक रोग, आलू का जो मोजैक रोग होता है किसके कारण होता है? तो वो भी विषाणु के कारण होता है, वायरस के कारण होता है। शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो शैवालों की कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? तो लेमिनेरिया से, लेमिनेरिया से आयोडीन प्राप्त होता है। शैवाल किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? तो लेमिनेरिया नामक शैवाल है, उसे आयोडीन प्राप्त होता है। केल्प प्राप्त होता है, केल्प किससे प्राप्त होता है? तो समुद्री शैवाल से, समुद्री शैवाल से केल्प प्राप्त किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन स्वपोषी यानी ऑटोट्रॉपिक होता है? तो शैवाल जो होता है स्वपोषी होता है।
इसके बाद है लाल सागर का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो शैवाल के कारण से लाल सागर का लाल रंग होता है। अगर अगर किससे प्राप्त होता है? तो अगर अगर शैवाल से प्राप्त होता है। कवकों की कोशिका भित्ति यानी सेल वाल किसकी बनी होती है? तो कवक का जो सेल वाल है वह काइटिन व हेमीसेल्यूलोज से बनी होती है, काइटिन व हेमीसेल्यूलोज की बनी होती है। कवक द्वारा रिजर्व यानी संचित भोज्य पदार्थ किस रूप में संचित रहता है? तो ग्लाइकोजन के रूप में रहता है। सभी कदप कवक सदैव होते हैं। सभी कवक सदैव क्या होता है? वह विविध पोषी होता है। वृक्षों की छालों यानी वृक्ष की जो छाल है उस पर उगने वाले कवक क्या कहलाता है? तो वह कोर्टिकोलस कहलाता है, कोर्टिकोलस कहलाता है। गोबर पर उगने वाले कवक क्या कहलाता है? तो कोप्रोफिलस कहलाता है, कोप्रोफिलस। गोबर पर उगने वाले कवक कहलाता है कोप्रोफिलस और वृक्षों के छाल पर उगने वाले कवक कहलाता है कोर्टिकोलस कहलाता है। इसके बाद आलू का लेट ब्लाइट उत्पा उत्पन्न होता है। आलू का लेट ब्लाइट उत्पन्न होता है किससे से? तब फाइटो फाइटोप्थेरा इन्फेस्टेंस द्वारा होता है। इसके बाद अगला है डबल रोटी के निर्माण में काम आने वाला कवक कौन होता है? तो सैक्रोमाइसीज सेरेविसी होता है, सैक्रोमाइसीज सेरेविसी होता है। इसके बाद है पेनिसिलियम क्या है? तो पेनिसिलियम एक कवक है। पेनिसिलियम की खोज किसने किया था? तो ए फ्लेमिंग ने किया पेनिसिलियम, यानी पेनिसिलिन की खोज किसने किया? तो एक ए फ्लेमिंग ने किया, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया। अर्गोट, अर्गोट प्राप्त होता है। अर्गोट किस चीज़ से प्राप्त होता है? तो क्लेविसेप्स से प्राप्त होता है, क्लेविसेप्स से अर्गोट प्राप्त होता है। ईस्ट में कायिक जनन होता है। ईस्ट में कायिक जनन किसके द्वारा होता है? मुकुलन के द्वारा होता है। निम्नलिखित में से कौन खाने योग्य कवक है? तो खाने योग्य कवक है एगेरिकस। एगेरिकस जो है खाने योग्य कवक है। प्रथम पृथक किया गया प्रतिजैविक यानी एंटीबायोटिक कौन था? तो वह था पेनिसिलिन। प्रथम पृथक किया गया एंटीबायोटिक यानी प्रतिजैविक कौन था? तो वह था पेनिसिलिन। टिक्का रोग, टिक्का रोग, टिक्का डिजीज किसमें होता है? तो वह मूंगफली में होता है। गन्ने में लाल सड़न रोग यानी red root disease, rot disease उत्पन्न होता है किसके द्वारा? तो कवक के द्वारा होता है जो गन्ने में होता है। प्रथम वियुक्त प्रतिजैविकी कौन था? तो पेनिसिलिन था। कौन था? पेनिसिलिन था। इसके बाद है एथिल फूट। एथिल फूट नामक विषाणु किससे होता है? तो बीमारी किससे होता है? तो कवक से होता है।
एथी, एथलीट है, एथलीट फुट। वहाँ था आम, जो वायरस होता है फुट एंड माउथ रोग, यहाँ है एथलीट फुट। एथलीट फुट बीमारी नामक बीमारी किससे प्राप्त होता है? तो कवक से प्राप्त होता है। इसके बाद है लाइकेन जिन दो वर्ग के पौधों में से मिलकर बनता है वे कौन कौन है? तो कवक और शैवाल, यानी कवक और शैवाल के बीच योजक का काम करता है कौन? लाइकेन काम करता है, योजक कड़ी का काम करता है। इसके बाद है रासायनिक प्रयोगशाला में, रासायनिक प्रयोगशाला में उपयोग में लाए जाने वाला लिटमस पत्र किससे प्राप्त किया जाता है? तो लाइकेन से प्राप्त किया जाता है। किससे? लाइक लिटमस पत्र जो होता है लाइकेन से प्राप्त किया जाता है। पेड़ों की छाल पर उगने वाले लाइकोन को क्या कहा जाता है? तो कोर्टिकोलस कहा जाता है। कॉर्टिकोलस या कोर्टिकोलस कहा जाता है, कोर्टिकोलस कहा जाता है। खाली चट्टानों पर उगने वाले लाइकोन को क्या कहा जाता है? तो सैक्सिकोलस कहा जाता है, उसे सैक्सिकोलस कहा जाता है। खाली चट्टानों पर उगने वाले लाइकोन को क्या कहा जाता है? सैक्सिकोलस कहा जाता है। मिर्गी यानी इपिलेप्सी की औषधि किस लाइकेन से प्राप्त किया जाता है? तो परमेलिया, परमेलिया से मिर्गी की औषधि प्राप्त किया जाता है। परमेलिया जो लाइकेन है उससे मिर्गी की, आ, मिर्गी का औषधि प्राप्त किया जाता है। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन से पादप समूह वनस्पति जगत में के उभयचर है? तो वनस्पति जगत के उभयचर किसको? ब्रायोफाइटस को कहा जाता है। ब्रायोफाइटस को कहा जाता है वनस्पति जगत का उभयचर। इसके बाद है जड़ के स्थान पर मूलाभास यानी राइजोट्स पाया जाता है किसमें? तो ब्रायोफाइट्स में पाया जाता है। एजोला है एक, क्या है? तो जलीय फर्न है, एजोला जलीय फर्न होता है। निम्नलिखित में से किसके बीजाणु दवा के रूप में प्रयोग किए जाते हैं? तो लाइकोपोडियम के। सबसे अधिक क्रोमोसोम्स किसमें पाया जाता है? तो टेरिडोफाइट्स में पाया जाता है सबसे अधिक अधिक क्रोमोसोम्स। किस वर्ग के पौधों में बीज बनते हैं परंतु बीज नग्न रूप में पौधों पर लगे रहते हैं? तो वह है जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म जिम्नोस्पर्म का मेवा, जिम्नोस्पर्म का मेवा किसे कहा जाता है? तो चिलगोजा को कहा जाता है जिम्नोस्पर्म का मेवा। इसके बाद है कोरेलॉइड, कोरोलॉइड जड़ें पाई जाती है किसमें? साइकस में पाई जाती है। सबसे बड़ा बीजांड किसमें पाया जाता है? तो सबसे बड़ा बीजांड पाया जाता है साइकस में। साइकस में सबसे बड़ा बीजांड पाया जाता है। चिलगोजा किससे प्राप्त होता है? तो चिलगोजा पाइनस से प्राप्त होता है। चिलगोजा किससे प्राप्त होता है? तो पाइनस से प्राप्त होता है। इसके बाद साबूदाना, साबूदाना किससे बनाया जाता है? तो साबूदाना साइकस से बनाया जाता है। तो इस तरह से कुछ क्वेश्चन था भाई विज्ञान का। फिर इससे आगे अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के धन्यवाद।